आज मॉर्निंग में ये ट्रेड हमने एग्जीक्यूट किया बिरला सॉफ्ट का, प्रॉपर इसके सेक्टर के एनालिसिस के बाद में, स्टॉक के एनालिसिस के बाद में। 945 का ब्रेकआउट डाउन साइड की तरफ हुआ, 915 का ब्रेकआउट डाउन साइड की तरफ हुआ। कल के सपोर्ट्स ये भी नीचे की तरफ ही ब्रेक हो गए, तो टोटली एक तरह से कल का जो ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन था वो भी सेल साइड की तरफ था और आज के सिम्टम्स भी स्ट्रांग नहीं थे, वो सेल की दिशा में ही दिख रहे थे। इस वजह से हमने इसको सेल करके अभी भी हम होल्ड कर रहे हैं। अभी का जो प्रॉफिट एंड लॉस अपना चल रहा है करीब 11,000 करोड़ का प्रॉफिट चल रहा है। कुछ सिम्टम्स हमें इसके अंदर के जो दिख रहे हैं ना वो रिवर्सल्स के दिख रहे हैं, क्योंकि निफ्टी 50 भी अपनी अपने सपोर्ट पर है और इस सपोर्ट से अगर ये ऊपर की तरफ गए तो मूव एक, एक मूव अप साइड की तरफ कह सकते हैं कि स्पाइक अप साइड की तरफ आ सकती है। लेकिन फिर भी स्टॉप लॉस काफ़ी स्ट्रॉन्ग हमने लगाया हुआ है, काफ़ी सही जगह पर आज मौका मिला था स्टॉप लॉस लगाने का। सो स्टॉप लॉस लगा करके हम फिलहाल वेट तो लास्ट तक ही करेंगे। स्टॉप लॉस जाएगा तो स्टॉप लॉस ही सही, टारगेट मिलेगा तो टारगेट ही सही, बीच में नहीं निकलेंगे। सो क्वांटिटीज़ और जो हमारी एंट्री थी ये भी हम सारी आपको क्लियर करेंगे। लगभग 3000 रुपीज़ का अपना रिस्क है। वन ट्रिपल सिक्स क्वांटिटीज़ आ रही थी, बट ऑर्डर्स में कुछ 1663 क्वांटिटीज़ हमने के साथ ये ट्रेड हमने अपना एग्जीक्यूट किया हुआ है। सो प्रॉफिट्स तो देखो 10,000 11,000 के अराउंड के चल रहे हैं, लेकिन ये अभी हमको कितना 3000 रुपीज़ का रिस्क अगर अपना है तो करीब वन इस टू थ्री से ज़्यादा ही मिल रहा है। वन इस टू फोर तो नहीं, one is to three, one is to three point five तक चल रहा है, बट टारगेट अभी हमें नहीं मिला है। अगर पूरा टारगेट के लिए हम वेट नहीं करेंगे ना, या फिर इसको आप उल्टा मान करके चलो कि अगर प्रॉपर स्टॉप लॉस के लिए वेट नहीं करेंगे तो फिर टारगेट भी हमें मिलेगा नहीं। इसलिए वेट हम प्रॉपर करेंगे, अगर टारगेट मिला तो ठीक है, नहीं तो फिर ब्रोकर हमें जितना प्राइस दे एग्जिट का, फिर हम वहाँ से बाहर हो जाएंगे। आज के ट्रेड की प्रॉपर पूरे एनालिसिस हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे, उसके डे टाइम फ्रेम की रीडिंग, लोअर टाइम फ्रेम की रीडिंग, सब कुछ ए टू जेड सारी चीज़ें रहेंगी। वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा। कमेंट्स इन द सेंस कि अगर कुछ क्वेश्चंस हो आपके, कहीं पर कंफ्यूजन हो तो कमेंट बॉक्स में लिख देना, उसका रिप्लाई 101% मिलेगा। अभी तो स्टेबल है प्राइस अपनी जगह पर, प्रॉफिट करीब 10 11 10 11 10 11 12 के आसपास चल रहा है, लेकिन एक फ्लक्चुएशन एक्सपेक्टेड है, मे बी प्राइस ऊपर की तरफ घूम जाएगा। ऑर्डर बुक ओपन करेंगे हम लोग एंड यहाँ पर देखो आप प्रॉपर टाइम देख पा रहे होगे, करीब 956 पर ये ट्रेड हमने एग्जीक्यूट किया था, अपना ऑर्डर लगाया था और उसके 10 से 15 मिनट के बाद करीब 10 बजे दस, दस बजकर पाँच मिनट पर हमने फिर अपना स्टॉप लॉस ऑर्डर लगा दिया है। स्टॉप लॉस तुरंत लगेगा, मन में है स्टॉप लॉस वाला कोई हिसाब किताब नहीं होगा कि इतने पर अगर प्राइस आएगा तो निकल जाएंगे। एक बार इसको रिफ्रेश कर लेते हैं। ओके, ज़्यादातर लोगों का यही रहता है कि स्टॉप लॉस को मन में बैठा करके रखते हैं। लाइक अभी कोई एक रिपोर्ट हम पढ़ रहे थे, शायद काफ़ी पुरानी रिपोर्ट थी कि एक ब्रोकर ने प्रॉपर अपना टर्मिनल ओपन करके देखा है तो वहाँ पर ज़्यादातर लोगों के स्टॉप लॉस लगे हुए ही नहीं हैं, ओपन ऑर्डर चल रहे हैं।
तीन पॉइंट्स आज हम लोग डिस्कस करेंगे। सबसे पहले demand and supply, second structures. Market structure, इसको कई नाम से आप जानते होंगे, लाइक टेक्निकली अगर लेकर के चलें तो A B C D patterns, one two three, higher high higher low, lower low lower high. इस कॉन्सेप्ट को थोड़ा अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे। एंड सेकंड होगा, थर्ड पॉइंट होगा डेली टाइम फ्रेम की रीडिंग्स और उसके ऊपर की लेवल मार्किंग्स। जनरली ज़्यादातर शॉर्ट वीडियोस या फिर वन मिनट के वीडियोस ही हम अपलोड करते हैं। आज का जो वीडियो रहेगा थोड़ा सा बड़ा वीडियो में भी हो सकता है। जितनी भी बातें हम बताएंगे, जो भी कॉन्सेप्ट्स हम बोलेंगे आपसे प्रैक्टिस करने के लिए, इन कॉन्सेप्ट्स को आप मन लगा करके प्रैक्टिस करना। दूसरी बात, हर बार हम कहते हैं कि ऑप्शन से जितना हो सके उतना दूर रहो, क्योंकि ये डेंजरस है। अगर आप इक्विटी में प्रॉफिटेबल नहीं हो, मतलब कि आप ऑप्शंस के लिए रेडी नहीं। इक्विटी में प्रॉफिटेबल होने का मतलब है कि टेक्निकल पार्ट आपका स्ट्रांग है, मैनेजमेंट आपका स्ट्रांग है, साइकोलॉजी आपकी स्ट्रांग है, वॉल्यूम रीडिंग स्किल आपकी स्ट्रांग है, प्राइस एक्शंस या प्राइस की रीडिंग्स आपकी स्ट्रांग है, प्रॉपर एक चार्ट को रीड करने की जो स्किल होती है, एक जो समझ होती है, वो आपके अंदर है। अब आप जाओ और दुनिया की किसी मार्केट को ट्रेड करो, लेकिन सबसे पहला सबसे पहला आपको यहाँ पर प्रॉफिटेबल होना ही होगा। अगर यहाँ पर प्रॉफिटेबल हुए बगैर आप किसी भी मार्केट में काम करने जाओगे, सिवाय लॉस के और कुछ नहीं होना है। और गलती से कहीं अगर ऑप्शंस वगैरह में चले गए तो फिर तो ऊपर वाला ही मालिक है। ये हम आपको डरा नहीं रहे हैं या फिर आपको डीमोटिवेट नहीं कर रहे हैं, ये रियलिटी है। देखो, रियलिटी को समझने में और डराने में बड़ा फ़र्क होता है, तो मेरी बातों को गलत इंटरप्रेट मत कीजिएगा। नाइन फिफ्टीन के नीचे हमने अपनी एंट्रीज के कंफर्मेशंस लिए हैं। लगभग आधा टारगेट हमारा कंप्लीट हुआ है। प्राइस रिट्रेस करें, रिट्रेसमेंट के बाद में जो अपना प्रॉपर टारगेट है यहाँ तक हम वेट करेंगे। नहीं मिलेगा तो जो मिलेगा वो लेकर के निकल जाएंगे, लेकिन बीच में नहीं निकलेंगे, या तो स्टॉप लॉस या टारगेट। शुरू करते हैं हम लोग डेली टाइम फ्रेम से। डेली टाइम फ्रेम की मार्किंग्स करेंगे, वहाँ पर रीडिंग्स करेंगे, इसके बाद में मार्केट के स्ट्रक्चर्स को समझेंगे। डे टाइम फ्रेम पर चलते हैं। देखो, डेली टाइम फ्रेम पर सबसे मेन रीडिंग्स होती है अपनी। हमें चाहे लेवल्स ड्रॉ करने हो, चाहे सप्लाई एंड डिमांड्स निकालना हो, चाहे तो रीडिंग्स करनी हो, तो सप्लाई एंड डिमांड को समझेंगे। यहाँ पर जो भी पॉइंट्स हम कवर करेंगे उसको मेनली आप मान करके चलो कि हम तीन पॉइंट्स में अभी डिवाइड करने वाले हैं, जिसमें से सबसे पहला होगा डे टाइम फ्रेम की रीडिंग, दूसरा डेली टाइम फ्रेम की रीडिंग से ही हम लोग सप्लाई एंड डिमांड तक पहुंचेंगे। जब हायर टाइम फ्रेम का काम अपना कंप्लीट हो जाएगा तब हम पहुंचेंगे लोअर टाइम फ्रेम पर मार्केट स्ट्रक्चर्स को समझने के लिए। डेली टाइम फ्रेम पर मान करके चलिए कि जैसे ये अपनी मेन लाइन है, एक बेसिक सी कैंडल, ये अपनी मास्टर कैंडल है। हर चार्ट में एक ना एक कैंडल ऐसी होती है जो कि सुप्रीम होती है। प्राइस या तो उस कैंडल के बाहर जाएगा, बाहर निकल जाने के बाद में वापस से उस कैंडल के अंदर की जो क्वांटिटीज़ होती हैं या फिर बायर्स और सेलर्स का जो प्रेशर होता है वो वापस से प्राइस को अपनी रेंज के अंदर री एंटर करवाता है, या फिर बायर्स और सेलर्स का जो प्रेशर होता है जिस वजह से प्राइस वापस से री एंटर कर जाते हैं अपनी मास्टर कैंडल के अंदर। हमारा काम क्या होगा कि उस मास्टर कैंडल को पहचानना, उस मास्टर कैंडल को आइडेंटिफाई करना। मास्टर कैंडल को आइडेंटिफाई करने के बाद में वॉल्यूम्स की रीडिंग्स के थ्रू पूरे प्राइस एक्शंस को समझने की कौन सी कैंडल क्या हरकत कर रही है। अगर एक ग्रीन कैंडल आई है और इस ग्रीन कैंडल ने प्रीवियस कैंडल के हाई या फिर लो को ब्रेक किया है तो यहाँ पर वॉल्यूम्स कितनी आई हैं, अगर वॉल्यूम्स कम है तो उसके क्या इम्पैक्ट हो सकते हैं। प्राइस हैवी वॉल्यूम के थ्रू अपनी मेन लाइन कैंडल को या फिर इंपॉर्टेंट कैंडल के हाई या फिर लो को ब्रेक कर रहा है तो उसके इम्पैक्ट क्या गिर सकते हैं, एक एक चीज़ को समझना पड़ता है जब हम लोग डे टाइम फ्रेम की बात करते हैं। सिर्फ इतना ही नहीं है कि देखो मेनली जो हम आपको बताते हैं कि एक ये देखो बड़ी सी कैंडल बन गई, इसके अंदर एक ये कैंडल बन गई, छोटी वाली कैंडल की वॉल्यूम ज़्यादा है और बड़ी वाली कैंडल की वॉल्यूम कम है, ब्रेकआउट हो जाए आप ट्रेड कर लो। सिर्फ इतना सिंपल या इतनी आसानी से हम लोग नहीं कर सकते। हाँ, बहुत बार सिंपल होता है लेकिन बहुत बार इतना सिंपल नहीं होता। जिसको हम सिंपल भी बोल रहे हैं उसमें भी प्रॉपर रीडिंग्स लगती हैं। बहुत इत्मीनान के साथ में सुनना। अगर आप अभी कहीं बिजी शेड्यूल में बैठे हुए हो, कुछ काम करो तो अभी मत सुनो, इसको प्लेलिस्ट में सेव कर लो या लाइक करके छोड़ दो, बाद में देखना, बहुत इत्मीनान से देखने वाली चीज़ है। तो अभी हम लोग कैंडल टू कैंडल सारी चीज़ें रिलेट करेंगे आपस में, है ना। अच्छा, दूसरा होगा सप्लाई एंड डिमांड। सप्लाई क्या होता है? लाइक रेजिस्टेंस को ही एक दूसरी लैंग्वेज में हम लोग सप्लाई बोलते हैं एंड सपोर्ट को डिमांड बोलते हैं। अब मान लीजिए कि यहाँ पर सप्लाई है, अगर प्राइस सप्लाई पे अपनी सप्लाई पर ज़्यादा रिएक्ट कर रहा है एंड इन सप्लाई के पास में वॉल्यूम्स के लगातार ब्रेकआउट हो रहे हैं तो ये सेलिंग प्रेशर दर्शाता है। सप्लाई पर यदि वॉल्यूम्स ज़्यादा रही, इसका मतलब इसको सेलिंग प्रेशर, या फिर प्राइस सप्लाई नहीं अपने डिमांड जोन पर है तो यहाँ पर वॉल्यूम्स के क्या स्ट्रक्चर्स हैं and in supply and demand zones की इंपॉर्टेंस क्या है, सेकंड चीज़ ये होगी। दूसरा है मार्केट स्ट्रक्चर्स। मार्केट स्ट्रक्चर्स की ज़रूरत क्यों पड़ती है? लाइक के प्राइस ने higher high higher low, higher high higher low, higher high higher low बनाया, या फिर lower low lower high lower low lower high lower low lower high lower high lower high, ये बन रहा है। अब प्राइस का हमेशा ये नेचर होता है कि ये अपने रेजिस्टेंस को अगर प्रोटेक्ट कर रही है और सपोर्ट को ब्रेक कर रही है, इसका मतलब कि प्राइस अभी वीक है। प्राइस अगर अपने सपोर्ट को प्रोटेक्ट कर रही है एंड रेजिस्टेंस को ब्रेक कर रही है, इसका मतलब कि ये वीक नहीं है, ये स्ट्रांग है। मार्केट स्ट्रक्चर्स का सीधा सा सिंपल सा ये मतलब होता है। लेकिन अभी जितनी सिंपली हम ये ड्राइंग्स ड्रॉ कर दे रहे हैं, जब आप कैंडल्स को ड्रॉ करने जाओगे तो ये थोड़ा सा मुश्किल पड़ जाता है। तो वहाँ पर हमें थोड़े बहुत एक्सपीरियंस की ज़रूरत पड़ती है कि अगर हमें रीडिंग्स स्टार्ट करनी तो कहाँ से रीडिंग्स स्टार्ट करनी है, क्योंकि ऐसे स्ट्रक्चर्स देखेंगे तब तो फिर तो एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल कितने भी पीछे चले जाओ आप, स्ट्रक्चर्स तो ख़त्म ही नहीं होंगे। उनका स्टार्टिंग पॉइंट आपको ढूंढना पड़ेगा। तो वो स्टार्टिंग पॉइंट्स क्या हो सकते हैं।
है ना, रीडिंग का एक प्रॉपर मैनेजमेंट क्या होगा, प्राइस को देखने का नज़रिया क्या होगा, है ना, इन तीन पॉइंट्स पर आज के दिन हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। तो फटाक से शुरू करते हैं डेली टाइम फ्रेम की रीडिंग से। अभी की जितनी भी मार्किंग्स हैं ये सारी हम डिलीट करेंगे, शुरू से शुरू करते हैं। प्राइस देखो अप से डाउन साइड की तरफ आया, यहाँ पर लो कौन सी कैंडल ने लगाया, एट्थ ऑफ अक्टूबर की कैंडल ने। अगेन देखो एक हाई लगा, हाई के बाद में वापस से देखिए लो लगा। सिंपल सी चीज़ है। अब इन स्ट्रक्चर्स को आप और ऊपर की तरफ लेकर के जाओगे तो देखिए इस तरह से निकल के आएंगे। फिर से देखो हम इसको ड्रॉ करते हैं आपके सामने, high low, again high, then low, high low, वापस से हाई, फिर लो, ये यहाँ पर लो, फिर हाई एंड फिर से लो। यहाँ तक एक सिनेरियो में समझ में आ रहा है। Lower lows, lower highs, lower low, lower highs, lower low, lower highs, ये लग रहे हैं। अब एक कॉन्सेप्ट याद रखना, जो कैंडल आपका स्विंग लो लगाएगी उस कैंडल का लो हमेशा एक सपोर्ट, हाई एक रेजिस्टेंस। जो कैंडल स्विंग हाई लगाएगी उसका high resistance and low support, याद रखना ये बात आपको काम आएगी आगे। यहाँ पर एट्थ अक्टूबर की कैंडल ने एक स्विंग लो लगाया था, अगर लो सपोर्ट है तो क्या हाई को हम लोग एक रेजिस्टेंस मान सकते हैं। यहाँ पर स्विंग हाई लगा, प्रीवियस में आप आओगे तो देखिए यहाँ पर भी एक स्विंग लो लगा था, क्या लो को हम लोग एक सपोर्ट मान सकते हैं? अब अगर ये सपोर्ट्स हैं तो यहाँ से आप रीडिंग्स करने शुरू करो अपनी। सपोर्ट बन जाने के बाद में देखो प्राइस उसी जगह पर रिएक्ट करता है, वापस से गिर जाता है। अगेन देखो प्राइस वहीं पर गया और उसी रेड वाली लाइन के पास से रिएक्ट होकर के नीचे की तरफ गिर गया। अभी प्राइस कहां पर है? अपने इस वाले रेजिस्टेंस के पास। अगर यहां से प्राइस गिर रहा है, इस एक जगह से प्राइस गिर रहा है, तो क्या यहां से भी प्राइस हमारा डाउन साइड की तरफ फॉल हो सकता है? चलिए ये तो एक मोटा मोटा वो हो गया। इसमें और एक डीप डाइव करते हैं। हमारे पास क्या हुआ, अभी रेजिस्टेंस निकल के आ गए। अब इन रेजिस्टेंस के पास में हमने कहा ना सप्लाई एंड डिमांड, ये सब क्या हो गए, ये हो गई मेरी सप्लाई, हमने सप्लाईज को निकाल लिया, ये हो गई मेरी डिमांड। सप्लाई एंड डिमांड को इन अ सिंपल लैंग्वेज आप ये समझो, आप इसको रेजिस्टेंस या सपोर्ट्स भी बोल सकते हो, सिर्फ शब्दों का हेर फेर है, काम एक ही है। सप्लाई इन द सेंस कि प्राइस वहीं पर रिजेक्ट हो रहा है, रेजिस्ट कर रहा है, रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस। दूसरा सपोर्ट, सपोर्ट क्या हो रहे हैं, यहां पर देखिए प्राइस इस एक जगह पर सपोर्ट ले रहा है, सपोर्ट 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 सपोर्ट, ठीक। यहां से देखिए सपोर्ट्स ब्रेक हो गए, अब ये रेजिस्टेंस हो गया। क्लियर ना? बहुत सिंपल। देखो आप सप्लाई एंड डिमांड को अगर मास्टर कर ले जाते हो तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स तो अपनी ऐसे ही सॉल्व हो जाती हैं। अब इन सप्लाई एंड डिमांड्स के पास में हो रहे प्राइस की मूवमेंट्स को समझो। सेकंड चीज आती है ना डे टाइम फ्रेम की रीडिंग्स। अब डेली टाइम फ्रेम की रीडिंग्स में क्या होता है कि प्राइस इस एक जगह पर देखो जैसे ही पहुंचा यहां पर, इसमें वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए, फिर से प्राइस अपने रेजिस्टेंस पर पहुंचा, यहां पर देखो वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए। इस एक जगह पर अगर ये अपना सपोर्ट पॉइंट है तो प्राइस जैसे अपने सपोर्ट पर पहुंचा, यहां पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए, अगेन वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए, फिर से वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए। ये क्या होता है? सपोर्ट पर सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस पर रेजिस्टेंस के कंफर्मेशन हमें मिलते हैं। इससे हमारा सप्लाई एंड डिमांड जोन और भी ज़्यादा स्ट्रांग हो जाता। अब ये ब्लू वाली कैंडल है अपनी, छोटी सी कैंडल है, लेकिन देखो इसने किया क्या ना, एक स्विंग लगा दिया। इस छोटी सी कैंडल के हाई को ब्रेक कर देने के बाद में वापस से प्राइस कई दिन तक नीचे नहीं आया, ये इसी जगह से सपोर्ट लेकर के ऊपर की तरफ जाता रहा। लेकिन ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अक्टूबर प्राइस ने अपना सपोर्ट ब्रेक किया with the high volume. High volume के साथ में प्राइस देखो ब्रेकआउट कर देने के बाद में ये ऊपर तो जा रहा है यहाँ से, लेकिन आप जब इस पर गौर करोगे, गौर इन द सेंस कि वॉल्यूम्स पर गौर करोगे, प्राइस ऊपर तो जा रहा है बट वॉल्यूम्स नीचे गिर रही हैं। प्राइस ऊपर वॉल्यूम्स नीचे, मतलब कि इसके अंदर स्ट्रेंथ कम है। नेक्स्ट पॉइंट अपना कॉन्सेप्ट है ना, डिक्रीजिंग लोज या फॉलिंग रोज। यहाँ पर देखो क्या बना, फॉलिंग रोज। हमें नेक्स्ट डे क्या करना होता है, बाई। यहाँ पर क्या बना, डिक्रीजिंग लोज। नेक्स्ट डे क्या करना है, बाई। यहाँ पर क्या बना, डिक्रीजिंग लोज। नेक्स्ट डे क्या करना है, शॉर्ट। यहाँ पर क्या बना, डिक्रीजिंग लोज। नेक्स्ट डे क्या करना है, शॉर्ट। देख लेना आप डे टाइम फ्रेम पर यहाँ पर ब्लैक कैंडल ही फॉर्म होगी। प्राइस, प्राइस आज ऊपर जाने वाला है नहीं, वो गिरेगा। हो सकता है बड़ा फॉल ना आए बिरला सॉफ्ट के अंदर, लेकिन ये गिरेगा। डेली टाइम फ्रेम पर इसके अंदर बनी रेड कैंडल ही है। अब एक स्टेप और आगे बढ़ेंगे, इस छोटी सी कैंडल से हम लोग शुरुआत करेंगे। यहाँ पर प्राइस के बिहेवियर को रीड करने की कोशिश करेंगे और उसके साथ वॉल्यूम्स को मर्ज करेंगे। वीडियो एक बार या दो बार घुमा फिरा के देख लेना, हेल्प करेगा ये आपकी। प्राइस ने देखो क्या किया, एक स्विंग लगा देने के बाद में हाई वॉल्यूम के साथ में प्रीवियस कैंडल के हाई को ब्रेक कर दिया। अब यहाँ से अगर यूं ही मान लो हुआ होता है, जो चल रहा है ना चार्ट पर जो दिख रहा है, ये इमेजिन करो अगर वो नहीं होता तो क्या हो सकता। मे भी हो सकता है कि हाई तो चलो ब्रेक कर दिया, लेकिन हो सकता है गलती से हो गया हो या एक एग्रेसिव बाइंग आई हो। अगर ये एग्रेसिव बाइंग है तो फिर प्राइस अगले ही दिन वहां से गिर जाना चाहिए था, लेकिन हुआ क्या, जो ग्रीन वाली कैंडल बनी थी, इस ग्रीन वाले कैंडल का हाई भी तो ब्रेक हो गया, लेकिन हाई ब्रेक हुआ कैसे, लो वॉल्यूम के साथ। नेक्स्ट डे क्या हुआ, इस कैंडल का लो चला गया, लो टूट गया। लो टूट जाने के बाद में क्या हुआ, नेक्स्ट डे फिर से यहाँ पर भी देखो लो टूट गया। छोटी छोटी बातें हैं, आप गौर करोगे तो समझ में आएगा। यहाँ पर भी देखो लो टूट गया, बट वॉल्यूम्स में क्या हुआ, हाई वॉल्यूम, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए। अब मन में सवाल क्या आएगा, देखो अभी तो हम बोल रहे थे आपसे कि यहाँ पर लो टूट गया, यहाँ पर भी लो टूट गया, लो तो दोनों ही जगह टूटे हैं ना, मतलब तो वीकनेस है। फिर यहाँ पर जब हाई वॉल्यूम के साथ में प्राइस ने प्रीवियस कैंडल्स के हाई को तोड़ा तो ये स्ट्रांगनेस होनी चाहिए ना। लेकिन आप एक चीज देखो, जो अभी हमने ड्राइंग्स अपनी की है उसके अकॉर्डिंग क्या है, ये अपना स्विंग लो पॉइंट है। अब इस स्विंग लो के पास में जैसे ही प्राइस पहुंचा तो ये क्या हो गया अपना, ये हो गया अपना सप्लाई जोन। इस सप्लाई जोन के पास में जैसे ही मार्केट पहुंची इसके अंदर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए।
ये वीकनेस ही है, ये स्ट्रांगनेस नहीं है। हाँ, ये स्ट्रांगनेस है सेल साइड में, वीक साइड की स्ट्रांगनेस है ये कि जैसे ही प्राइस अपने सप्लाई जोन पर पहुंचे इसके अंदर वॉल्यूम्स बढ़ गए, मतलब कि सप्लाईज और भी ज्यादा स्ट्रांग हो गई हमारी और इसने लो तोड़ दिया, मतलब रेजिस्टेंस स्ट्रांग हो गए। अगले दिन क्या हुआ, फिर से आप पढ़ो क्या हुआ, वॉल्यूम्स और प्राइस इन दोनों को मिलाते चले जाओ। अगले दिन देखो वॉल्यूम्स कम हो गई, फिर से बननी थी green candle, so green candle बनी, बट हुआ क्या, लो फिर से टूट गया। अगेन देखो हाई वॉल्यूम आई, कहां पर आई, बिल्कुल मेरे सप्लाई जोन पर। समझ पा रहे हो ना, सप्लाईज और भी ज्यादा स्ट्रांग होती चली जा रही हैं। जैसे ही प्राइस वहां पहुंच रहा है सप्लाईज बढ़ रही हैं। अगेन देखो क्या हुआ, सप्लाई वाली जो कैंडल है यही कैंडल अपनी स्विंग हाई है, हाई रेजिस्टेंस और लो सपोर्ट। जो कैंडल स्विंग हाई लगा रही है, देखो उस कैंडल के लो के नीचे भी प्राइस के ब्रेकआउट्स हो रहे हैं, जैसे कि यहाँ पर हो रहे थे, यहाँ पर हो रहे थे, ये वाले पॉइंट्स हो रहे थे, और ये सारी हरकतें चल कहाँ रही हैं, इस ब्लू वाली कैंडल के ऊपर में, है ना। फिर से देखो जब यहाँ पर हाई वॉल्यूम के साथ में एक नया स्विंग, स्विंग हाई लगा तो यहाँ से ग्रीन कैंडल्स तो फॉर्म हुई, बट वॉल्यूम्स पर सीधे आप गौर करो, वॉल्यूम्स क्या कर रही हैं, डिक्रीज, मतलब स्ट्रेंथ नहीं है। और यहाँ पर क्या बन रहा है, डिक्रीजिंग लोज, है ना। अगले दिन फिर देखो यहाँ पर भी लो टूटा एंड यहाँ पर भी लो टूटा, है ना। और फिर क्या हुआ, डिक्रीजिंग लोज बनने का मतलब क्या होता है, यानी कि ब्लैक कैंडल फॉर्म होगी, एक नेगेटिव कैंडल फॉर्म हो सकती है। यहाँ देखिए कितनी बड़ी एक निगेटिव कैंडल आई। अब देखो यहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए हैं। अब वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए हैं, कहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए हैं, हमारे सपोर्ट पर। अभी तक ये क्या है, मेरा डिमांड जोन है, ये डिमांड जोन है। जैसे प्राइस हमारे डिमांड जोन पर आएगा ना, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट तो कंपलसरी हैं। अगर स्ट्रॉन्ग डिमांड जोन आपने ड्रॉ किया है तो वहां पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट होने जरूरी हैं। इससे उस जोन की स्ट्रांगनेस का पता चलता है। इसका ये मतलब नहीं है कि देखो ग्रीन वॉल्यूम्स आ गई, हाई वॉल्यूम के साथ में प्राइस आपका ऊपर चला गया, ये तो स्ट्रांग हो गया, ये ऊपर चला जाएगा। ये गलत तरह से हम लोग इंटरप्रेट करते हैं प्राइस को, गलत तरह से रीड करते हैं। ज़्यादातर लोग यही करते हैं। हाई वॉल्यूम के साथ प्राइस ऊपर गया मतलब स्ट्रांग है, लेकिन वो किस लेवल से हाई वॉल्यूम्स जनरेट कर रहा है, इस चीज़ को जब आप समझोगे तो प्राइस को रीड करने की, वॉल्यूम्स को रीड करने की एक बेसिक समझ पैदा होती है। जब इसी काम को हम लोग कंटिन्यू करते जाते हैं, कंटिन्यू बेसिस पर करते जाते हैं, अपने रिस्क मैनेजमेंट को सेव करते हुए चले जाते हैं, हमारा रिस्क सेम रहता है, हमारा रिस्क सेम रहता है। अगर आप कंटिन्यू मेरे ट्रेड्स देख रहे हो तो आपको समझ में आ रहा होगा कि पिछले करीब साल डेढ़ साल से लगातार हम तीन हज़ार रुपये का रिस्क ले रहे हैं। बहुत से लोग यही पूछते हैं कि इतने ही अच्छे आप ट्रेडर हो, बहुत अच्छा आप ट्रेड कर ले रहे हो, तो तीन हज़ार बढ़ा के आप पाँच हज़ार, छः हज़ार, सात हज़ार, आठ हज़ार या दस हज़ार क्यों नहीं कर दे रहे, क्यों तीन हज़ार पे ही रुके हुए हैं? अपने कुछ टारगेट्स हैं, हमें मालूम है कि हमें सौ, पाँच सौ, आठ सौ, हज़ार, बारह सौ या पंद्रह सौ, हमारा अपना एक टारगेट सेट, हमें उतने ट्रेड्स कंप्लीट करने सेम रिस्क ऑफ अमाउंट के साथ। हमने क्या कहा था कि लास्ट जो पीएनएल अभी हमने शेयर किया, शायद ट्वेंटी वन डेज थ्री वीक्स या फोर वीक्स हुए होंगे, हमने एक पीएनएल अपना शेयर किया था। जब वो पीएनएल वाला वीडियो आप देखोगे तो उसमें हमने एक बात कही है कि अपना रिस्क हम बढ़ा बढ़ा देंगे, थ्री पॉइंट फाइव के कर देंगे, लेकिन कुछ ट्रेड्स हमारे रह गए हैं, हम उन ट्रेड्स को कंप्लीट किए बगैर अपना रिस्क नहीं बढ़ाएंगे। और ये जर्नी शुरू कहाँ से हुई थी? फाइव हंड्रेड रुपीज़ के रिस्क के साथ। फाइव हंड्रेड रुपीज़ के रिस्क से शुरू करके अब ये थ्री थाउजेंड तक आया है, एंड थ्री थाउजेंड तक जैसे पाँच सौ से तीन हज़ार तक आया वैसे तीन हज़ार से आगे भी बढ़ेगा। लेकिन जल्दबाजी नहीं कि आपको तो सब आता है, बढ़ा क्यों नहीं देते? ये क्वेश्चंस, ये जेन्युइन क्वेश्चंस हैं, लेकिन एक लेवल पर आ जाने के बाद में अगर आप मार्केट में दो साल, तीन साल, चार साल या पाँच साल से काम करो ना, तब अगर आप ये क्वेश्चन पूछते हो तो फिर ये बेवकूफ़ी होती। हाँ, अगर कोई नया बच्चा पूछ रहा है, अगर कोई बिगिनर पूछ रहा है, तो उसके लिए तो क्वेश्चन ही समझ में आता है, जेन्युइनली उसका रिप्लाई भी किया जा सकता है। लेकिन जब हम ये देखते हैं कि बहुत सारे लोग जो कि एक्चुअली एक्सपीरियंस होल्डर हैं, इस तरह के जब क्वेश्चन पूछते हैं तो उसका एक मतलब ये भी निकल करके आता है कि अभी आपको भी समझ में नहीं आया है, इतने दिन से मार्केट में आप क्या कर रहे हो। चार ट्रेड सही हो जाने के बाद में पांचवें ट्रेड में डबल रिस्क हो जाता है। दुनिया तो कहती है कि ninety percent, ninety five percent traders loss में, रीजन यही है कि नाइन्टी परसेंट ट्रेडर ऐसा नहीं कि अगर उसने दस ट्रेड कर ली तो ग्यारहवें, अगर दस ट्रेड में गलती से उसने प्रॉफिट बुक कर लिया लगातार, ग्यारहवें ट्रेड में फटाक से वो अपना रिस्क बढ़ा देगा, बस आया हुआ प्रॉफिट दो तीन ट्रेड में चला जाता है। ये सारी बातें बात की हैं, ये हम इसलिए आपको ये सारी बातें हम बोल रहे हैं ना। अब हम ये रीडिंग्स वगैरह सब बता रहे हैं, हम कैंडल्स को पढ़ना आपको बता रहे हैं, वॉल्यूम्स को किस तरह से रीड करना बता रहे हैं। ये सारी चीज़ें करने के बाद में फिर से काम करने के अप्रोच अगर वही रही तो ये सब किसी काम का नहीं है। सुप्रीम क्या है? मनी मैनेजमेंट, रिस्क मैनेजमेंट, आपकी साइकोलॉजी, और किस फील्ड में आप इस मनी एंड रिस्क मैनेजमेंट को, अपनी टेक्निकल एनालिसिस को, अपनी वॉल्यूम रीडिंग को डेवलप कहाँ पर कर रहे हो, किस जगह पर कर रहे हो, ये समझना बहुत ज़रूरी है। स्टॉक्स की फील्ड्स को चुनो, यहाँ पर लिबर्टी रहती है ना अपने पास, आप चाहो तो जितने मर्जी स्टॉक्स उठा लो, वापस से चार्ट पर पहुँचते, ये सब बातें बहुत शुरू होती तो बहुत दूर तक जाती हैं। अब यहाँ पर देखिए कि सपोर्ट पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो रहे हैं, मतलब ये और ज़्यादा स्ट्रांग हो रहा है हमारी इस वाली कैंडल के हाई पर। अगर डिमांड्स स्ट्रांग हो रहे तो इसका क्या एक अर्थ हम लोग ये भी निकाल सकते हैं कि एट्थ ऑफ अक्टूबर की कैंडल का जो हाई, ये स्ट्रांग सपोर्ट बन रहा है मेरा, या स्ट्रांग डिमांड जोन बन रहा है। वापस से अगर प्राइस हमारी इस एट्थ ऑफ अक्टूबर की कैंडल की रेंज के अंदर आया तो इसका मतलब क्या हो सकता है? मतलब कि प्राइस वीक है, और वीकनेस की निशानी तो हमको बहुत देर से मिल रही है। बहुत देर से का मतलब समझ रहे हो, यहाँ पर देखो लोस टूट रहे हैं कंटिन्यू, यहाँ पर क्या हुआ, लोस टूट रहे हैं कंटिन्यू, प्राइस जैसे रेजिस्टेंस को टच कर रहा है वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट तो हो रहे हैं, लेकिन रेंज के अंदर वॉल्यूम्स कम हो रही हैं, डिक्रीजिंग लोज फॉर्म हो रहे हैं, प्राइस नीचे की तरफ टूट रहा है। प्राइस अपने इस सप्लाई को, इस सप्लाई को अप साइड की तरफ ब्रेक नहीं कर पा रहा है, ये उसके नीचे ही जा रहा है, ऐसे लोस टूट रहे हैं। क्या हुआ, दो दिन पहले एट्थ ऑफ अक्टूबर की कैंडल का लो भी चला गया, हाई वॉल्यूम के साथ में लो टूटा, ठीक है। अब अगर लो टूट गया तो हो सकता है यहाँ से प्राइस हमारा ऊपर चला जाए, भाई हो सकता है ना, पॉसिबिलिटीज तो है ही कि प्राइस यहीं से हमारा अपसाइड की तरफ चला जाए। लेकिन अगर ये अपसाइड जा रहा है तो ये कैसे जा रहा है, अपने नेचर को फॉलो करते हुए ये जा रहा है, मतलब कि वॉल्यूम्स गिर रही हैं और प्राइस किसी भी कंडीशन में देखो अपना हाई ब्रेक नहीं कर रहा है, यहाँ पर लो ही ब्रेक हो रहे हैं, है ना। प्राइस अपने लो ब्रेक करता जा रहा है और हाइज लगातार प्रोटेक्ट हो रहे हैं, मतलब कि स्ट्रांग तो ये है नहीं। ऊपर से अगर ग्रीन कैंडल फॉर्म हो रहे हैं तो देखो डिक्रीजिंग लोज बन रहे हैं, कल भी डिक्रीजिंग लोज बना, आज क्या हो सकता है, रेड कैंडल, रेड कैंडल के चांसेस ज्यादा हैं फॉर्म हो जाने के, समझ में आ रहा है ना। अब हम ट्रेड तो इस दिन कर रहे हैं, रीडिंग हम कर रहे हैं दो महीने पहले की, हम रीडिंग शुरू कर रहे हैं यहाँ से एट्थ अक्टूबर और कल थर्टी हो जाएगा, मतलब कि पूरा मंथ खत्म। तो एक महीने पहले की कैंडल का क्या ही यूज करना है हमें आज ट्रेड करने के लिए, क्योंकि कैंडल्स आपस में कोरिलेट करती हैं, कैंडल्स आपस में जुड़ी हुई होती हैं। हमें अगर आज की कैंडल को समझना है तो एक पर्टिकुलर लेवल हमें निकालना पड़ेगा। मान लीजिए हमने ये लेवल निकाल दिया, अब इस लेवल ने पास्ट में किस तरह से रिएक्ट किया है, यहाँ पर कैसा रिएक्ट किया है, इस एक जगह पर कैसा रिएक्ट किया है, ये समझना होगा। अगर हम किसी लेवल को निकालते हैं तो इसका मतलब ये है कि आज उस प्राइस में होने वाली मूवमेंट्स को हम प्रेडिक्ट कर रहे हैं। मतलब कि अगर हमने ये पॉइंट निकाल लिया 575, यहाँ से मार्केट गिरेगी, ये मेरा अपना इंटरप्रिटेशन है कि यहाँ से मार्केट गिरेगी, तो 575 पर पास्ट में क्या हुआ है, क्या पहले मार्केट गिरी है या उस एक जगह से सपोर्ट लेकर के ऊपर की तरफ गई है। अगर सपोर्ट लेकर के ये ऊपर की तरफ गई मतलब कि स्ट्रॉन्ग सपोर्ट पॉइंट्स हैं, सपोर्ट अगर टूट रहे तो ये बन जाएगा रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस से मार्केट नीचे। इतनी सी चीज़ होती है। हमें जितना समय आपको समझाने में लगा, खुद ट्रेड करने में इतना समय नहीं लगता। आई होप कि समझ में आया होगा। देखो कैंडल्स कैसे, अगर हम लोग गौर से पढ़ें तो कैंडल्स हमें सारी कहानियाँ बताती हैं। अब यहाँ पर देखो हमने क्या कहा कि स्विंग हाई एक रेजिस्टेंस और ये एक डिमांड जोन बनता है सपोर्ट। तो देखो इस सपोर्ट के टूट जाने के बाद में क्या हुआ, लो टूटा, वापस से प्राइस रिट्रेस किया अप साइड की तरफ, जितने स्टॉप लॉसेस थे गए, और वापस से देखो लो टूट गया, है ना। नेक्स्ट सपोर्ट क्या है, ये वाला हमने जो अपने टारगेट्स डिफाइन कर रखे हैं आज के लिए। अब ये आप देख रहे होंगे कि ये एक मदर कैंडल है, है ना। प्राइस अगर नीचे की तरफ आया तो इसका भी लो टूटेगा, ये वाला भी लो टूटेगा। अगर ये वाला लो टूट गया तो प्राइस यहाँ तक आकर के हमको हमारा टारगेट दे देगी, नहीं तो फिर जो मिलेगा वो लेकर के हम बाहर निकल जाएंगे। अब आते हैं हम लोग लोअर टाइम फ्रेम पर। देखो डे टाइम फ्रेम पर सारी बातें समझ में आई, हम मार्किंग्स रिमूव करते हैं। अपनी मेन कैंडल हमने ड्रॉ कर ली, ये एक रेजिस्टेंस पॉइंट हो गया, डिक्रीजिंग लोज बने, शॉर्ट हो रहा है, हमने अपनी लेवल्स निकाली। लेवल्स निकालने के बाद में उस जगह पर हो रहे प्राइस की एंड वॉल्यूम्स की रीडिंग्स को समझा। जिस तरह से हमें ये समझ में आया कि प्राइस हमारा कम से कम स्ट्रॉन्ग तो नहीं है, वीक है। अब रेजिस्टेंस के पास में हम देख रहे हैं डिक्रीजिंग लोज बने, हमें करना है शॉर्ट, बात खत्म।
एक लेवल अपने पास आ गया। अब हमें ये पता है कि आज हमें ट्रेड किस दिशा में करना है और किस जगह से ट्रेड करना है, हमारा प्राइस क्या है ट्रेड करने। सिंपल सी बात। अब हम लोअर टाइम फ्रेम पर चलेंगे। लोअर टाइम फ्रेम पर चल के अपने स्ट्रक्चर्स को समझेंगे। दूसरा, एंट्रीज के कंफर्मेशंस लेंगे। ये अपना एक रेजिस्टेंस पॉइंट, इस लाइन को आप याद रखना, यहाँ पर एक लाइन हम और पुट। अभी जो ब्लैक जोन आप देख रहे हो डेली टाइम फ्रेम का अपना सप्लाई जोन है। अब स्ट्रक्चर्स हमें ड्रॉ करें, लोअर टाइम फ्रेम के स्ट्रक्चर। एक low low high, again low, then high, low, फिर से हाई, लो हाई, ओके, लो फिर हाई, अगेन लो हाई। आगे बाद में चलेंगे हम लोग, पहले इसको। ये सप्लाई जोन हो गया अपना। प्राइस अपने सप्लाईज को प्रोटेक्ट कर रही है, क्लियर है ना। ये जो मूव आप देख रहे हो ना, ये इसका मतलब नहीं है, ये जो अनएक्सपेक्टेड मूव आपने देखा, यहाँ पर बेचारे कितने ही लोग ट्रैप हुए होंगे। आपको मालूम है इस तरह की मूव्स का हमें इंतजार रहता है। ये क्या करती हैं, इस तरह की मूव्स क्या करती हैं, इस तरह के मूव हमारा स्टॉप लॉस लेती हैं। जो भी सेल करके बैठे हुए हैं उनका स्टॉप लॉस। दूसरा, नए लोग पोजीशंस बनाते हैं यहाँ पर, जबकि इस तरह के ब्रेकआउट, ये फील्ड ब्रेकआउट किसी काम के नहीं होते, लेकिन बहुत काम के होते हैं। अगर समझ गया तो बहुत काम के हैं, नहीं समझे तो सिवाय नुकसान के कुछ नहीं होना। इस अब हमें पता है कि डे टाइम फ्रेम का ये एक सप्लाई जोन है। प्राइस ने देखो यहाँ से ब्रेकआउट दिखाया वॉल्यूम्स के साथ, कितनी ज़्यादा वॉल्यूम्स हैं, और जब जब प्राइस हमारा हमारे सप्लाई जोन पर जा रहा है, इसके अंदर देखो वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो रहे हैं, लगातार वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो रहे हैं, सप्लाई जोन स्ट्रांग होता चला जा रहा है। अब स्ट्रक्चर्स को देखो, हाईज ब्रेक हो रहे हैं ना, हाई ब्रेक हो गए, यहाँ पर भी हाई के ब्रेकआउट हो रहे हैं, एंड लो पर अगर आप फोकस करोगे तो लो प्रोटेक्ट हो रहे हैं, लो अप साइड की तरफ भाग रहे हैं, बार बार ये ऊपर की तरफ टूट। लेकिन जैसे ही ये वाला ब्रेकआउट हुआ, प्राइस ने क्या किया, तोड़ दिया अपने लोज। देखो ये नीचे की तरफ आया, फिर से एक स्विंग लगाया इसने, ये वाला स्विंग लगाने के बाद में वापस से देखो प्राइस आपका ऊपर की तरफ चला गया हाई वॉल्यूम के साथ, ऊपर में गया और फिर से देखो नीचे की तरफ गिर गया। अब नेक्स्ट डे अगर प्राइस हमारा स्ट्रांग है तो क्या करना होगा, इसे कम से कम ये जो ब्लैक वाली कैंडल आप देख रहे हो, इस ब्लैक वाली कैंडल की रेंज के अंदर आकर के ट्रेड करना होगा। हम सारी मार्किंग्स को रिमूव कर रहे हैं, मार्किंग याद रखिएगा, इस ब्लैक वाली कैंडल की कम से कम रेंज के अंदर की तरफ आकर के ट्रेड करना होगा अगर ये स्ट्रांग है, और अगर ये स्ट्रांग नहीं है तो प्राइस यहीं से रिजेक्ट होगा, ये बार बार इसी जगह से रिजेक्ट होगा। ये बन गया ना रेजिस्टेंस पॉइंट, ये एरिया ये हमने कैसे निकाला, ये स्ट्रक्चर्स मार्क करके निकाला, higher high higher low higher high higher low से। फिर से क्या हो रहा है कि यहाँ पर जैसे ही प्राइस आया, देखो इसने क्या किया, हाई लो, अगेन देखो कहाँ पर हाई लगा, इस एक जगह पर, फिर से लो, फिर हाई, ये हो गया। अब यहाँ क्या हो रहा है, प्राइस अपने लो को प्रोटेक्ट कर रहा है, ऊपर की तरफ लो प्रोटेक्ट कर रहा है, लो प्रोटेक्टेड, हाई क्या हो रहा है, ब्रेक, लगातार ब्रेक हो रहा है। लेकिन आप एक चीज़ देखो कि जो मेन रेजिस्टेंस लेवल की कैंडल है, जो मेन आपका सप्लाई जोन है उसके ऊपर मार्केट नहीं निकल रही है, उसके ऊपर नहीं जा रही। अभी हमने कहा ना आपसे, अगर ये स्ट्रांग है तो हमारी इस वाली कैंडल को इसे ऊपर की तरफ तोड़ना ही होगा, यहाँ से ऊपर की तरफ, वरना ये क्या करेगी, इस तरह के स्ट्रक्चर्स फॉर्म करके और नीचे की तरफ इसे करना होगा ब्रेक। अगर ये टूट गया, इनमें से कोई एक लेवल भी टूटा और प्राइस अगर प्रीवियस डे की कैंडल की रेंज के अंदर आ गया तो फिर ये निकल गया। और अगर, अगर इसको रेंज के अंदर नहीं आना तो क्या करना होगा, हमारे इस सप्लाई जोन को, इस सप्लाई जोन को ऊपर की तरफ ब्रेक करना पड़ेगा। ठीक है, डेली टाइम फ्रेम पर कौन से फॉर्मेट्स बने थे हमारे डे टाइम फ्रेम पर, एक और दो। नेक्स्ट डे में क्या करना था, शॉर्ट, मतलब डिक्रीजिंग वे की दो वॉल्यूम्स बनी, अगले दिन हमें करना है शॉर्ट। हमें मालूम है कि अगर आज हमें सेलिंग का मौका मिला तो मज़ा आ जाएगा, नहीं मिला तो फिर कोई बात ही नहीं है ना। मतलब कि अगर आज प्रीवियस डे के ये स्विंग्स टूट गए तो अच्छे से एक ट्रेड यहाँ पर हम लोगों को मिल जाएगा, एक ठीक ठाक ट्रेड मिलेगा। और जैसे ही मार्केट ओपन हुई आज लोअर टाइम फ्रेम पर 9:15 की कैंडल ने ही सारा इंतजाम कर दिया। मार्किंग हम रिमूव करते हैं। अगर वीडियो स्किप कर करके देखोगे ना तो कब कहाँ से कौन सी मार्किंग प्रकट हो गई आपको पता नहीं चलेगा। अरे ये कहाँ से गई, अभी तो दो लाइन थी, अभी तो चार लाइन हो गई, चार थी तो पांच लाइन हो गई, पांच थी अभी तो एक भी नहीं बची। स्किप करके देखोगे तो मज़ा नहीं आएगा, है ना। वीडियो अगर अच्छा लग रहा हो, जो भी बातें हम समझा रहे हैं अगर समझ में आ रही हैं तो वीडियो को लाइक कर देना, एक प्यारा सा कमेंट कर देना। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हुए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बिकॉज price action से price action की बहुत अच्छी अच्छी बहुत प्यारी प्यारी चीज़ें हम आपको बताते हैं। ये वो सब नहीं कि जो हर जगह आप देखते होगे कि जिसको भी price action समझाना है पढ़ाना है तो वो क्या कहता है ना, triple top, head and shoulder, descending triangle, symmetrical triangle, flag, cup and handle, ये सब पढ़ा रहा है। कैंडल्स के नाम पे क्या पढ़ाया जाता है, bullish engulfing, tweezer top, hammer, inverted hammer, three soldier, morning star, black crown और फला बहुत सारी कैंडल्स पढ़ाएंगे। ये price action होता है क्या? आप रियल मार्केट में उतरो, ये सारे टूल्स लेकर के एक पैसे का काम नहीं करेंगे, ये एक पैसे का। रीडिंग तो आनी चाहिए ना, कौन सी कैंडल किस कैंडल के रेंज के अंदर ट्रेड कर रही है, कब ब्रेकआउट हो रहे हैं, हमें कब ट्रेड करना होगा। ये जितने भी हमने पैटर्न्स के नाम लिए price action, ये सब price action नहीं होते, ये सिर्फ price action के नाम पर बेवकूफ़ी होती है, सिर्फ बेवकूफ़ बनाना होता है। कोई आरएसआई पढ़ा रहा है, कोई बॉलिंजर बैंड पढ़ा रहा है, कोई क्रॉसओवर्स पढ़ा रहा है। अभी हमने यहाँ पर क्या देखा कि लो देखो टूटा इस एक जगह पर लो। अब वापस से डे टाइम फ्रेम पर आते हैं हम लोग। डे टाइम फ्रेम पर क्यों? क्योंकि मार्किंग हमने कुछ डिलीट की है ना। अब डेली टाइम फ्रेम की मार्किंग हमारी मान के चलो ये थी, हम एक डबल लाइन यहाँ पर डालते हैं। हमें डेली टाइम फ्रेम पर इस जगह से शॉर्ट करना है, हमें एंट्री की कंफर्मेशन यहाँ से चाहिए। और लोअर टाइम फ्रेम पर जब हमने अपने स्ट्रक्चर्स पढ़े, उन स्ट्रक्चर से हमें ये समझ में आया कि ये वाला जो सबसे लास्ट स्विंग था ये इंपॉर्टेंट है। तो प्राइस देखो दो काम कर रहा है, एक तो डे टाइम फ्रेम से ही रिजेक्ट हो गया ये नीचे की तरफ सप्लाई जोन से, है ना। प्रीवियस डे का स्ट्रक्चर मतलब कि जो स्विंग लो था ये भी इसने ब्रेक किया, 915 का लो ये भी उड़ गया। अब दो बातें हैं ना, दो बातों पर फोकस कीजिएगा। सप्लाई से प्राइस हमारा नीचे की तरफ आया, कल के जो स्ट्रक्चर्स थे इन स्ट्रक्चर्स को भी इसने डाउन साइड की तरफ ब्रेक किया, ये सपोर्ट थे, है ना। यहाँ से ब्रेकआउट मिला हम लोगों को।
और अब 915 का लो बना, क्योंकि 915 की कैंडल ने अपने सप्लाई को और प्रीवियस डे के स्विंग को कनेक्ट किया है। मतलब इस रेंज के अंदर जो काम होगा वो होता रहे, लेकिन रेंज के बाहर जैसे प्राइस निकलेगा हम शॉर्ट करें, क्योंकि ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी होगी। अब ये सारी मार्किंग्स हम साफ कर लेते हैं एंड जहाँ पर हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया वो पॉइंट्स हम मार्क करते हैं। हमारा एंट्री पॉइंट क्या है, 915 का लो एंड स्टॉप लॉस देखो, स्टॉप लॉस क्या है, ये जो स्विंग आप देख रहे हो ना, इस स्विंग के जस्ट थोड़ा सा ऊपर हमने अपना स्टॉप लॉस लगा रखा है ना, शायद कितना 572.35 था स्टॉप लॉस, कितना था यहाँ से देख लेते हैं एक बार, फाइव फाइव, हाँ 572.35 कॉपी। तो ये अपना स्टॉप लॉस, इसका कलर चेंज कर देते हैं, ये एंट्री, ये अपना टारगेट पॉइंट। अब वेट करेंगे हम लोग टारगेट का। आई होप कि समझ में आएगा सारी बातें, सब कुछ सारे पॉइंट समझ में आए होंगे। 915 की कैंडल भी हमने सम-, आपको क्लियर कर दी। 915 की कैंडल बनी, इसके अंदर देखो कितने से ज़्यादा वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो रहे हैं यहाँ पर देखो। और एक कैंडल है 945 की, ये वाली, इस कैंडल का भी लो चला ही गया है हाई वॉल्यूम के साथ में। पूरी तरह से निगेटिव सिम्टम्स हैं ये सब। क्या है, ये सिर्फ ड्रामा हो रहा है, पता है, सिर्फ ड्रामा है, जाके फिर से नीचे, यही होता है, हर बार यही होता है। तो इनसे सबसे घबराना नहीं होता। अभी प्रॉफिट्स तो काफ़ी कम हो गए होंगे अपने, अब कम हो गए तो हो गए, जितना हमने लॉस अपना डिफाइन किया उससे ज़्यादा लॉस थोड़ी ना होकर के चला जाएगा। देखिए कहाँ ग्यारह, साढ़े ग्यारह, बारह हज़ार रुपये के स्टॉप लॉस पर प्रॉफिट में बैठे हुए थे, अभी ग्यारह सौ रुपये के <laughs> ग्यारह सौ रुपये के प्रॉफिट में बैठे हुए हैं। कुछ भी हो सकता है। यहाँ अपना काम एनालिसिस करने का है, एनालिसिस करो, ट्रेड एग्जीक्यूट करो, वेट करो। बहुत ज़्यादा ओवर एनालिसिस करने लग जाओगे तो उसका कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। अब हमको पहले ही निकल जाए यार, 100-200 रुपये का तो हमको प्रॉफिट हो ही रहा है, चलो निकल जाते हैं, ऐसा ना हो कि स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा। अरे हो जाए हो जाए, प्रॉपर हम अपने मूव्स का वेट करेंगे, जैसा भी होता है हम इन्फॉर्म करेंगे आपको। थोड़ा सा मूव दिखाने के बाद मार्केट जो साइडवेज हुई है तो अभी तक ये सिर्फ साइडवे ही है, कोई बड़ा मूव नहीं। प्राइस एक ही जगह पर रुका हुआ है, ना ही ये ऊपर की तरफ भाग रहा है, ना ही ये नीचे की तरफ जा रहा है। <laughs> अगर स्टॉप लॉस ही लेना है तो जा कर के चुपचाप स्टॉप लॉस ले ले, हम ट्रेड से बाहर हो जाएं, लेकिन ये स्टॉप लॉस भी नहीं ले रहा है। अपने एंट्री पर आ जाने के बाद में एक बार फिर आया, फिर दूसरी बार अब ये यहाँ से रिजेक्ट हो रहा है, लेकिन ये ऊपर नहीं भाग रहा है। अब अगर रिजेक्ट होना तो रिजेक्ट <laughs> रिजेक्ट ही हो जाए, लेकिन ये रिजेक्ट भी नहीं हो रहा है। कुल मिलाकर के पूरा सेक्टर ही साइड वे पड़ा हुआ है, तो कोई मूव इसके अंदर भी अब एक्सपेक्टेड है नहीं। अब वैसे आप देखोगे इन टोटल के करीब 2 बजे ये कैंडल अपनी बन के रेडी हो जाएगी, 2 बजे ये कैंडल बन जाएगी। तो 2 से 3 मान के चलिए वन, वन आवर की कैंडल है, 1 आवर और बचे हुए हैं, तो करीब 12 कैंडल्स, 12 कैंडल्स और बची हुई हैं। और एक छोटी सी ट्रेंड लाइन हमको दिख रही है जो यहाँ से लेकर के आपकी और ऊपर तक की है। जनरली ट्रेंड्स लाइन वगैरह हम यूज़ नहीं करते हैं, लेकिन बहुत हेल्प करते हैं अगर ठीक तरह से यूज़ किया जाए। काफ़ी लोगों को तो ट्रेंड लाइन का सही से यूज़ करना नहीं आता है, तो कभी अगर, अ, फिर से मौका लगा एक वीडियो बना करके हम अपलोड करेंगे ट्रेंड लाइंस का बेसिक एक बेहतर यूज़ किस तरह से किया जाएगा। फिलहाल अभी देखिए कोई भी मूव अब दे-, अब, अब देखिए ऊपर की तरफ ही जा रहा है, <laughs> चलिए, अगर ये ट्रेंड लाइन टूट जाती ना नीचे की तरफ तो, तो हो सकता है थोड़ा बहुत मूव हमको मिल जाए एक या दो ही कैंडल्स में, लेकिन अभी उसकी भी उम्मीद मुझे है नहीं। सो अब लग रहा है कि ट्रेड चलने देते हैं। एंड इससे पहले जितनी भी चीज़ें हमने आपको बताई, देखो ऊपर भाग रहा है, कितनी स्पीड से ऊपर भाग रहा है ये। लॉसेस में भी बैठे होंगे भी तो देख लेते हैं इसको हम लोग। लीजिए फिर रिजेक्ट हो गया। ये बहुत ड्रामा कर रहा है आज, या तो ना तो स्टॉप लॉस स्टॉप लॉस ले रहा है ना ये टारगेट दे रहा है, ऊपर जाएगा फिर से नीचे गिर जाएगा। अच्छा ये कंडीशन ऐसी होती है ना कि इसमें ज़्यादातर लोग पैनिक होते हैं, क्या करें निकल जाएं। अरे देखो थोड़ा सा तो प्रॉफिट पे ही गए, स्टॉप लॉस भी हमको लग रहा है चला ही जाएगा, हम्म, निकल जाता है। जैसे ही ये हुआ ना, इसको ओवर एनालिसिस के कैटेगरी में डाला गया है टेक्निकल वर्ड में। आपने एक बार स्टॉप लॉस लगा दिया, हमने क्या कहा, अक्सर हम यही बात बोलते हैं ना कि आपकी पॉकेट जितना अलाउ कर रही है उतना स्टॉप लॉस लगा, फिर तो डर ही किसी किस बात का है। आपकी पॉकेट अलाउ कर रही है आपको कि देखो हमारा जो स्टॉप लॉस वो रहेगा थ्री हंड्रेड रुपीज़ का या रहेगा फाइव हंड्रेड रुपीज़ का। मालूम है ना कि पाँच सौ रुपये का रिस्क हम एक ट्रेड में ले सकते हैं। अगर पाँच सौ का पॉकेट आपके अलाउ करी तो फोर फिफ्टी का स्टॉप लॉस लगाओ, आप यकीन मानो डर नहीं रहेगा। अगर आपकी पॉकेट आपको अलाउ कर रही कि नहीं हम तो सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ का स्टॉप लॉस बियर कर सकते, तो आप नाइन्टी रुपीज़ का स्टॉप लॉस लगाओ, आपको एक पैसे का डर नहीं रहेगा। स्टॉप लॉस जाए चला जाए। अब पॉकेट हमारी अलाउ कर रही है हंड्रेड रुपीज़ का, हम लगा के बैठे हुए हैं थाउजेंड रुपीज़ का। अब प्राइस थोड़ा सा नीचे गया, अब सब बिखरा बिखरा सा लग रहा है, आँख के सामने अंधेरा हो रहा है, चलो एग्जिट कर देते हैं। जैसे एग्जिट कर दिया आप शांति से बैठे हुए देख रहे हैं अरे मार्केट तो ऐसे ही चल रही जैसी एनालिसिस थी अपनी। अरे जाने दो ना उसको, आपने ट्रेड एक बार एग्जीक्यूट कर दिया तो कर दिया, बात खत्म। ऐसे लेगी तो ऐसे ले लेगी, टारगेट मिल रहा तो टारगेट मिल जाएगा। एंट्री लेने के बाद में और कुछ नहीं करना तो फिर फिर कुछ नहीं करना है जब तक वहाँ से आप एग्जिट ना हो जाओ। और एग्जिट अपनी शर्तों पर, या तो मार्केट क्लोज होगी तो ब्रोकर खुद बाहर निकाल देगा या उसके दो चार पाँच मिनट पहले हम निकल जाएंगे, क्योंकि ब्रोकर का क्या वो अपनी तरफ से कुछ चार्ज लेगा, ज़ीरोधा वगैरह है, अपस्टॉक कुछ चार्जेस ले लेते हैं। हमारा एस्प्रेसो है, एस्प्रेसो एक पैसा नहीं लेगा आपको, लास्ट में निकालेगा बिल्कुल कुछ कोई पैसा नहीं लेगा। ये एस्प्रेसो की खासियत है। ब्रोकर तो ब्रोकर निकाल दे हमको, नहीं तो अगर टारगेट मिला तो हम निकल जाएंगे, अदरवाइज स्टॉप लॉस लगा तो हम निकल जाएंगे। बस ये तीन ही तरीके होते हैं निकलने के। और बीच में आप अपने डर की वजह से, फियर या अपने ग्रीड की वजह से निकल रहे हो तो वो भी नहीं, दोनों चीज़ें ख़राब होती हैं। फिलहाल आज के वीडियो हम लोग यहीं पर ख़त्म करते हैं। हाँ, इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट है कोई बहुत ज़्यादा उम्मीद बची नहीं है। ट्रेड बुक अपनी ओपन कर लेते हैं। सुबह में हमने कहा था ना आपसे कि ये प्राइस जहाँ पर जब ग्यारह या बारह हज़ार रुपये का अपना प्रॉफिट चल रहा था कि यहाँ से अप साइड की एक स्पाइक एक्सपेक्टेड हो सकती है, वैसा हुआ प्राइस ऊपर की तरफ ही भाग गया। कोई बात नहीं, अभी देखो जितना भी प्रॉफिट चल रहा है, स्टॉप लॉस अगर हिट नहीं होगा ना, हम अब एसएल चला ही जाए, लेकिन अब ऐसी कोई उम्मीद है नहीं भी जैसा हमने आपसे बताया। सो वेट करते हैं, मार्केट क्लोज हो जाएगी तो फिर क्लोज हो जाने के बाद निकल जाएंगे, या उसके बाद में मूव, सब कुछ डिपेंड करता है मूव्स के ऊपर। <laughs> मूव्स अगर अच्छे हैं तो फिर ठीक है, नहीं अच्छे हैं तो और भी ज़्यादा ठीक है। नेक्स्ट ट्रेड के लिए कुछ और नया सीखने को मिलता है। सो ये सिर्फ एक लर्निंग है। ये जो भी हमने एनालिसिस की है, ऐसा नहीं कि सिर्फ ये बिरला सॉफ्ट के अंदर और सिर्फ आज ही ये वर्क करेगी, ये रीडिंग है। आप इसको किसी भी चार्ट के ऊपर, किसी भी फाइनेंशियल मार्केट पर, किसी भी टाइम फ्रेम पर, किसी पर भी आप लगाओ, आपको रिजल्ट्स वैसे ही मिलेंगे, बहुत अच्छे रिजल्ट्स। हमारी एक बात हमेशा याद रखना, ट्रेड एग्जीक्यूट करने के बाद या इवन ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले भी टारगेट के बारे में कभी मत सोचना कि हमें वन इस टू थ्री चाहिए, one is to three point five चाहिए, वन इस टू फोर चाहिए, वन इस टू फाइव चाहिए। हमेशा अपनी नज़र रखना उल्टी दिशा में, जहाँ ज़्यादातर लोग नहीं सोचते। आपने खुद भी जब आप ट्रेड एग्जीक्यूट करते हो तो फोकस करना कि आप हमेशा सोचते हो टारगेट इतना मिल जाएगा निकले निकल जाएंगे, इतना मिल जाएगा लेके निकल जाएंगे। इतना क्यूरियस आप स्टॉप लॉस के लिए क्यों नहीं होते हो? सिर्फ एक बात ये सोचो कि स्टॉप लॉस सेफ रहा ना, अगर स्टॉप लॉस अपना बचा ले गए तो फिर कुछ ना कुछ मार्केट से आप पैसा ले करके ही जाओगे। कहने का मतलब कि हमेशा अपने स्टॉप लॉस के लिए काम करो, स्टॉप लॉस प्रोटेक्ट करने के लिए काम करो, स्टॉप लॉस प्रोटेक्ट रखो लास्ट तक। आप ट्रेड एग्जीक्यूट करने के बाद में आप वहाँ कुश्ती नहीं लड़ने जाओगे मार्केट से कि नहीं मेरे स्टॉप लॉस के पास नहीं आना है, तुमको दूर भागो और यहाँ नहीं आ सकते, ये सब नहीं कर सकते ना। हाँ, एग्जीक्यूशन से पहले अपनी एनालिसिस में इतना दम होना चाहिए, इतना परफेक्शन होना चाहिए कि कम से कम हमें वो एरिया मालूम हो आज का कि जहाँ पर प्राइस दोबारा पलट के नहीं आ सकता है, प्रोबेबिलिटीज़ रहें। अब हम भी प्रोबेबिलिटीज़ के ऊपर काम करें, ऐसा फिक्स तो है नहीं कि मार्केट फिर हमारा जो स्टॉप लॉस है वहाँ तक नहीं आएगी। अगर हमें यही मालूम हो कि मार्केट ऊपर नहीं जाएगी, मेरे एंट्री पॉइंट से नीचे ही रहेगी, तो फिर तो मैं स्टॉप लॉस लगा ही ना। आपने देखा ना ऑर्डर बुक, उसमें दो स्टॉप दो ऑर्डर्स लगे हुए हैं, एक एंट्री का एक स्टॉप लॉस का। अगर हम फिक्स हो कि हमारे स्टॉप लॉस हिट नहीं होगा तो फिर तो हम ऑर्डर अपना लगा ही ना स्टॉप लॉस वाला, तो हम क्यों लगा रहे हैं वो? कहने का मतलब प्रोबेबिलिटीज़ रीडिंग्स करो, एक हमने अपना तय कर लिया कि नहीं मे बी चांस है कि यहाँ तक मार्केट आज नहीं आएगी, है ना। आप करो काम, तो स्टॉप लॉस प्रोटेक्ट करने के लिए सोचो, बाकी मार्केट को जो करना है करने दो, उसे अगर आपको स्टॉप लॉस लेना है तो ले लेगी, टारगेट देना है तो दे देगी। I hope कि मेरी सारी बातें आप कनेक्ट कर पा रहे होगे खुद जब आप ट्रेड एग्जीक्यूट करते होगे तो। ऐसा बिल्कुल मत सोचना कि ये सिर्फ इक्विटीज़ के लिए है या ये सिर्फ ऑप्शंस के लिए नहीं है, या एम सिक्स के लिए नहीं है, या फॉरेक्स के लिए नहीं है, या क्रिप्टो के लिए नहीं है। ये किसी भी मार्केट के लिए है। साइकोलॉजी हर जगह सेम होती है, रीडिंग्स हर जगह सेम होती हैं। अब हम तो प्राइस रीडिंग कर रहे हैं, उसका यूज़ हम कर रहे हैं अपने स्टॉक्स के ऊपर।
सबकी अपनी फेवरेट प्लेसेस होते हैं, दूसरी फील्ड में नहीं जाए, हम लोग सिर्फ यहीं पर रहें। तो, तो हर तरह का देखो टीचर होता है, लेकिन आपको कि एक टीचर सब कुछ पढ़ा लेगा तो ये तो पॉसिबल नहीं है ना। हर फील्ड का अपना एक टीचर फिक्स है। जो कॉमर्स जिसको पढ़ानी है वो कॉमर्स पढ़ाएगा, जिसको आर्ट पढ़ानी है आर्ट पढ़ाएगा, जिसको हिंदी पढ़ानी है हिंदी पढ़ाएगा, maths maths chemistry science bio सबके अलग अलग है। वैसे मार्केट देखो रीडिंग, अच्छा ये दोनों चीज़ें अलग अलग हैं फ़िलहाल तो। अब जैसे मार्केट में हमें रीडिंग्स तो धीरे धीरे करके हमने प्रैक्टिस की, अब प्रैक्टिस कर भी रहे हैं, उसको सीख भी रहे हैं, लेकिन हम जो अपनी रीडिंग स्किल्स हैं उसका यूज़ करते हैं स्टॉक्स के ऊपर। कुछ लोग हैं, सब सबका अपना एक एक फील्ड चुनी हुई है। कुछ लोग हैं जो सिर्फ इक्विटीज़ के अंदर काम करते हैं, कहीं और काम नहीं करते। कुछ लोग हैं जो सिर्फ ऑप्शंस में काम करते हैं, कहीं और काम नहीं करेंगे। कुछ होंगे जो सिर्फ आपका एम सिक्स के अंदर काम करते हैं। कुछ लोग होते हैं सिर्फ क्रूड ऑयल में ही काम करेंगे, उनका फिक्स है क्रूड ऑयल, उसके अलावा उनके लिए पूरी दुनिया ख़त्म है, वो क्रूड ऑयल पे ही काम करेंगे। बाकी कुछ लोग होते हैं उनको सिर्फ गोल्ड ही पसंद है। कुछ लोग हैं जो फॉरेक्स, अब जो फॉरेक्स में प्रॉफिटेबल है उससे आप ये तो नहीं पूछोगे कि आप इक्विटी में क्यों नहीं काम करते। और फिर जो इक्विटी करा मान लो हम ही हैं, है ना, तो हमको यहाँ रहना पसंद है, हमें इक्विटीज़ को ट्रेड करना पसंद है। इसलिए रीडिंग्स करो, टेक्निक्स हासिल करो और एक फील्ड चुन लो, उसी फील्ड में काम करो। इधर उधर बंदर की तरह उछलना कूदना नहीं कि आज यहाँ कर लिया, कल ऑप्शन कर लिया, फिर हम फॉरेक्स में पहुँच गए, फिर एम सिक्स एम सिक्स में चले आए, फिर हम फ्यूचर्स का काम शुरू कर दिया, फिर ये सब नहीं नहीं, एक फिक्स करो, उसी में काम करो। स्टॉप लॉस सेफ है मेरे लिए बहुत है इतना, हमारे लिए इतना बहुत है। स्टॉप लॉस बचा ले जाओ, कुछ ना कुछ देखो पैसा लेकर के ही जाओगे आप मार्केट से। हम फिर से दूसरी बार हम ये बात बोल रहे हैं, स्टॉप लॉस सेफ रखो बस, बाकी जो होना है हो जाए, देख लेंगे हम लोग। Thanks, good bye. Telegram channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप लोग टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो। कभी कदार ऐसा होता है कि हम यूट्यूब पर इतना एक्टिव नहीं रह पाते, तो उसको टेलीग्राम ग्रुप में हम शेयर कर देते हैं, तो वहाँ से आपको सारी अपडेट्स मिल जाती हैं। Thanks and I hope we will meet again.